हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। और बेसिल यानी broadcast engineering consultancy India limited, यह एक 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 कह सकते हैं कि कॉन्टैक्ट बेस पे निकालती निकालती है वैकेंसियों को, ठीक है। दूसरे डिपार्टमेंट की रहती हैं और वो एग्ज़ाम कराती हैं बेसिल वाले, यानी कि ये ब्रॉडकास्ट इंजीनियरिंग वाले उसका ठेका लेते हैं और पेपर करवाते हैं। ये जो ठेका अभी इन्होंने लिया है, ये एम्स का लिया है, ठीक है। तो यही नोटिफिकेशन मैं आपको आपको बता रहा हूँ पूरा, जिसमें बताया कि उन्होंने जो AIIMS kalyani जो वेस्ट बंगाल है वहाँ का वैकेंसी जो थी उसके लिए इन्होंने ठेका लिया। वैसे अब एक चीज़ बताऊँ, इसमें आप जो अगर जो भी लोग देख रहे होंगे, एम्स भोपाल का इन्होंने लिया था, लेकिन उसका आज दस महीने हो चुके हैं, कुछ भी नहीं करा इन्होंने, ठीक है। उसमें घोटाले की भी चर्चा इस बीच में चली थी, तो ये कह नहीं सकते कि ये कितना पाक पवित्र रहेगी ये वैकेंसी। पर इस नोटिफिकेशन को मैं पूरा आपको बता देता हूँ, ठीक है ना। बेसिल बहुत से डिपार्टमेंट के लेते रहता है, लेकिन एम्स भोपाल का उन्होंने अभी रिजल्ट नहीं दिया, या एम्स भोपाल को उन्होंने सौंप दिया था बेसिल वालों ने, ये उनका कहना था। फिलहाल हम इसी पे आते हैं, इसी वैकेंसी के कितने पोस्ट हैं क्या है वो सब जानकारी आपको दिखा देते हैं। स्टोर कीपर कम क्लर्क में ग्रेजुएशन मांगा है, ठीक है, और तीस की एज लिमिट रखी गई, तेईस हज़ार रुपये महीने की एकमात्र, मतलब एक मुश्त यहाँ पे रहेगी, ठीक है ना, कोई बढ़ोतरी नहीं रहेगी। प्योर कॉन्टैक्ट बेसिस पे होती है। जो लोग नहीं जानते हैं बेसिल के बारे में, तो ये ठेके लेती है अलग अलग डिपार्टमेंट के, केंद्र और राज्य के जो भी होते हैं, ठीक है। आप इतना ही समझ लें इसमें, आगे हम बता देंगे कभी आपको। फार्मासिस्ट की दो पोस्ट हैं, इसमें डिप्लोमा मांगा है, छब्बीस हज़ार रुपये पेमेंट रहेगी हर महीने की आपकी। और इसके पहले जो स्टोर कीपर कम कम क्लर्क बताया, इसमें ग्रेजुएशन आपको एक साल का एक एक्सपीरियंस भी होना चाहिए, ठीक है। हमेशा स्टोर कीपर जब भी निकलती है तो मैं यही सजेस्ट करूँगा कि जो भी व्यक्ति कहीं स्टोर कीपर का काम कर रहे हों या कभी उनको कोई ऐसी जॉब मिले तो एक साल का एक्सपीरियंस ज़रूर ले लें, ठीक है। उससे एक एक्सपीरियंस का सर्टिफिकेट मिल जाता है। यदि वो नहीं हो आपके पास तो फिर आपको ग्रेजुएशन के साथ एक पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा या डिग्री होता है मटेरियल मैनेजमेंट में, ठीक है। अगर आप ये कर भी लेते हैं ना, तो इसके अलावा इसमें ये तो टेम्परेरी बेस पे वैकेंसी है, लेकिन कहीं और भी जगहों पे ये जो स्टोर कीपर की जो पोस्ट होती है ये हर कोई नहीं भर सकता, केवल वही भर सकता है जिसके पास मटेरियल मैनेजमेंट का एक डिप्लोमा या डिग्री हो, ठीक है। तो एक अच्छा करियर ऑप्शन है यहाँ पे। हम आगे बढ़ते हैं। फार्मासिस्ट में आपको बता दिया डिप्लोमा होना चाहिए फार्मासिस्ट में, छब्बीस हज़ार, ठीक है, पेमेंट है। और यूडीसी की बात करें, एक पोस्ट निकली, छत्तीस पोस्ट हैं इसमें यूडीसी और डाटा एंट्री ऑपरेटर की। ये वो पोस्ट है जिसमें अधिकतर लोग फॉर्म फिलअप करेंगे, ठीक है। इसमें ट्वेल्थ पास और आपकी टाइपिंग स्पीड पैंतीस वर्ड, तीस वर्ड पर मिनट हिंदी में और पैंतीस बहुत इंग्लिश में तो पैंतीस, ठीक है। चौबीस हज़ार आठ सौ रुपये पेमेंट रहेगी आपकी, तीस आपकी एज लिमिट, ठीक है। अगर आप एम्स के ही कोई एम्प्लॉई हैं तो चालीस तक की एज लिमिट इसमें बोलिए, ठीक है। ये सबसे ज़्यादा फॉर्म इसी में भरे जाएंगे। और एम्स भोपाल वाले में भी सबसे ज़्यादा एसी कैटेगरी में एलडीसी और ऑफिस असिस्टेंट कैटेगरी में ही थी, वो उसका उन्होंने रिजल्ट नहीं दिया क्योंकि मतलब उसमें जो है घोटाले करने की संभावना एम्स भोपाल द्वारा बनाई जा रही थी। आज तक उसका भी कोई भी जो है रिजल्ट विजल्ट घोषित नहीं किया। अभी आते हैं इसमें वापस, इसमें guest steward ten plus two, सात साल का experience, record medical record technician में बारहवीं पास बोला है और सर्टिफिकेट आपको मेडिकल रिकॉर्ड का चाहिए। लेबोरेटरी टेक्नीशियन की बात करें तो ये आप देख लीजिए, लेबोरेटरी टेक्नीशियन में डिग्री आपको साइंस में होना चाहिए, ठीक है। और डिग्री साइंस में होने के साथ साथ आपको जो है आपका आ, या तो डिग्री साइंस में हो चल जाएगा, या अगर वो नहीं हो तो ट्वेल्थ पास हो और डिप्लोमा हो मेडिकल लेबोरेटरी टेक्निकल टेक्नीशियन का, ठीक है, टेक्निक मेडिकल लेबोरेटरी टेक्निक का, और एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए लेबोरेटरी, ठीक है, और लिख के करके लिखा है इन्होंने, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, इसके बाद हम एक और कौन सी पोस्ट है जो लास्ट पोस्ट है, लाइब्रेरियन ग्रेड थ्री, तो इसमें बीएससी डिग्री और बीएससी डिग्री या बीएससी डिग्री के साथ साथ आप एंड करके लिखा है तो उसमें बैचलर डिग्री हो और लाइब्रेरी साइंस का आपके पास क्या हो, एक डिप्लोमा या डिग्री हो, ठीक है, लाइब्रेरी साइंस का आपके पास डिग्री होना चाहिए इसमें। तो ये इंपॉर्टेंट जो पोस्टें थी मैंने आपको बता दी। BECIL dot N I C dot in पर आप जाएंगे, यहाँ से ऑनलाइन आप आवेदन कर पाएंगे, ठीक है। और इसकी जो डेट रहेगी वो लास्ट डेट कब रहेगी, तो लास्ट डेट इसकी अठारह बारह है, ठीक है, अठारह तारीख इसकी लास्ट डेट है। तो आप जितने भी लोग हैं वेस्ट बंगाल के आसपास तुरंत इसमें अगर वहीं कहीं के मतलब थोड़ा सा प्रोसेस इसमें और जगह बेस, बेसिल का फास्ट होता ही है, आपको ज़्यादा इसमें मगजमारी का नहीं देखने को मिलता है, ठीक है, आपका डायरेक्ट काम हो जाता है। तो जो भी व्यक्ति इसके इच्छुक हो, हालांकि कुछ जगह पर इस, इसमें फर्जीवाड़ा भी देखने को मिल जाता है, जैसे एम्स भोपाल में अभी तक उन्होंने रिजल्ट घोषित नहीं किया। अभी इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ बता दें कि फ़ीस का क्या है, मैटर रहेगा। तो फ़ीस में जो है बता दें आपको, फ़ीस जो है जनरल की रहेगी साढ़े सात सौ रुपये, और पाँच सौ रुपये अगर और एक से ज़्यादा पोस्ट के लिए कर रहा है तो फिर पाँच पाँच सौ रुपये आपको हर पोस्ट के लिए आप ऐड, ऐड, जोड़ते जाएंगे उसमें, ठीक है। ओ बी सी के साढ़े सात सौ रहेंगे, वही पाँच सौ रुपये ऐड करते जाएँ अगर एक, एक के अलावा दूसरी पोस्ट के लिए भी डाल रहे हैं तो। ई डब्ल्यू एस और पी एच के लिए साढ़े चार सौ रुपये रहेगी, बाकी सभी के लिए, और, और एस टी एस सी और एक्स सर्विसमैन के लिए, एस टी एस सी के लिए, एस टी एस सी और ई डब्ल्यू एस के लिए साढ़े चार सौ रुपये, बाकी सभी, सभी के लिए जो फीस है वो सेम है। अब हम आपको इसके ऑफिशियल जो वेबसाइट है उसके बारे में बता दें, जो अभी हमने बता दी है कि ये जो है BECIL डॉट एन आई सी, यानी ये है इसकी ऑफिशियल वेबसाइट। यहाँ पर आप जा कर के केरियर सेक्शन पे जाएं, वहाँ से आप सारी जो है रजिस्ट्रेशन करेंगे और उसके बाद आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो ये वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएं, और आप ज़रूरतमंद हैं तो ये फॉर्म ज़रूर फिल करें। Thanks for watching this video, thank you.